आप कौन सा bread खाते हैं? हाय एवरीवन, नमस्ते। मेरा नाम अनूप अग्रवाल है। मैं एक वेट लॉस कोच और ट्रेनर हूँ। आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ हर दिन हमारे शरीर में खाए जाने वाले जो सोसाइटी में bread है उसके बारे में। क्या हमें हमारे खाने में white bread खाना चाहिए या फिर हमें हमारे शरीर के लिए brown bread खाना चाहिए? अगर आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जो आप अपने शरीर को white bread खिला रहे हैं, इसका मतलब ये है कि आप अपने शरीर में बहुत ज़्यादा एमल्सीफायर, बहुत ज़्यादा वेजिटेबल ऑयल और बहुत ज़्यादा प्रिजर्वेटिव्स दे रहे हैं। बहुत ज़्यादा मात्रा में मैदा और थोड़ा सा ही आटा आपके शरीर को मिल रहा है। वहीं अगर आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जो आप अपने शरीर को brown bread खिला रहे हैं जो सोसाइटी में बहुत ज़्यादा हेल्दी ऑप्शन के नज़रिए से देखने में आ रहा है, इसका मतलब ये है कि जितना एमल्सीफायर और वेजिटेबल ऑयल और प्रिजर्वेटिव्स हमारे white bread में होता है, उतना ही तादाद में हमें brown bread में मिलता है। इसमें से थोड़ा सा मात्रा हमें मैदे का और थोड़ा सा मात्रा हमें आटे का मिलता है। इसमें बहुत ज़्यादा कलर देखने में आता है। आप white bread खा रहे हैं या brown bread खा रहे हैं, दोनों में कोई विशेष फ़र्क नहीं है। White bread में ही बहुत ज़्यादा कलर मिलाकर हमें brown bread खिलाया जा रहा है। तो अगर आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जो white bread खा रहे हैं या brown bread खा रहे हैं, यूरोपियन या फिर अमेरिकन कल्चर को बहुत ज़्यादा फॉलो कर रहे हैं, तो इस कल्चर से आपको बाहर निकलना है, हमारे भारतीय कल्चर को अपनाना है और चोकर सहित आटे के रोटी के साथ में अपनी शुरुआत करनी है। नमस्ते।